कि यह वाइज वेलकम पेक टो मैं जैनल लगें तो कैसे हैं आप सब लोग आज जो मैं वीडियो बनाने वाला हूँ अपने माइक के उपर बनाने वाला हूँ यह माइक है वाइस सोनी का डवली टू बीटी के मैं अपने ब्लॉक्स के लिए जैसे भाई बहुत सारी प्रॉब् कुछ करा जाए लोगी तो मैंने फाइनली यह वायरलेस जो था डवली डू बीटी लिया है सोनी का यह मुझे पड़ा है बाई बंदरह हजार डाइसो तीन सुरू पर आसपास और यह मंगाया है मैंने बाई अपके स्टूदेंट जो डॉट कॉम वाली साइड उससे मंगाय बाई किसका आ रहा है जिन से मुझे लें आपको याद है मैंने आपको बताया था कि लिफ्ट दी जिनको मैंने उनी का फोन आया भाई ठीक अडिक आप पहुत लोकेशन कर देना मैं फिर आजाता हूं वही पर ठीक है तो यह मतलब जो हमने मंगाया माइक भाई आए स्टू जादा नहीं लगा तो अल्मोस्ट मेरे लिए बढ़िया लगा भाई है क्योंकि अब जैसा माइक लगाते हैं अपना जो मेरा बोया मैं लगाता था उसमें बहुत जादा पीछे की बैक्ग्रांड नॉइस और यसा बादा था तो भाई इसके अंदर आप्शन्स हैं आपका जीरो डेसीबल और टैन और ट्वंटी अभी मैं जो रिकॉर्ड कर रहा हूं वो टैन के उपर को ट्वंटी के उपर कर रहा हूं तो मेरी आवाज आपको कैसे सुनाई दे रही है आप देख सकते हैं अंदाज है और मैं करीब दो मिटर दूर हूँ अपने कैमरे से और किस त पादा लग गया होगा तेज आरी है किस तरीके से आरी है मुझे निपता पीछे की बैक ग्राउंड जो नौई जबो कितनी आरी है अजान हो रही है उसके आपको आरी है या नियारी मुझे निपता अब मैं इसको टैन जीरो पर करने वाला हूं जीरो पर करकर देखते हैं क पीछे क्यामरा यह उसको उपर लगावा और एक मेरे हाथ में है रिसीवर जो है इसका ट्रांस्मीटर मेरे पास है रिसीवर उदर है तो वाई आप कैसी आवाद आ रही है आपको देखना है कि मेरे हिसाफ सब्सक्राइब बहुत अच्छे पीछे बहुत अच्छे पीछे दूर भी रखता हूं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब मैं इसके आपको स्पेसिफिकेशन बताता हूं एक तो यह मैंने इसके साथ यह मिला था यह लगा लिए था कि और जो नॉइस आती है वह कम हो जाए इसको आप क्लिक कर सकते हैं कि यूँ करके क्लिप करके भी आप बना सकते हैं अपने वीडियो वगेरा क्लिपर बीची के अंदर दिया वाई इसके अंदर जो खासियाद है वह यह है कि आपको तुनों तरफ से रिकॉर्ड कर सकते हैं मतलब अगर आपको इदर से माइक से रिकॉर्ड कर सकते हैं अगर एक इसका अपने फॉन में रिकॉर्ड करें आपको दिखाता हूं इसका ये किस तरीका इसका रिसीवर है ये ये इसका है बाई रिसीवर माइक मिक्स मिक्स पर कर देंगे तो दोनों तरह की आवाज आएगी और इसको एनलोग पर रखना पर आपको अगर आपको पास sony का camera है मेरे पास 64 उसमें आपको वायर लगाने की कोई भी ज़रूद नहीं पड़ेगी क्योंकि यह बिल्कुल ही स्टेबल है मतलब इसके अंदर जो एमाई का इंटरफेर्स है उसकी वजाए से आपको वायर लगाने की जोड़त नहीं पड़ती बट अगर आप दूसरा कैमरा है आपके पास जो इसमें सपोर्ट नहीं होता है तो उसके लिए भी आपको 3.5 की केबल इसके अंदर मिलती है जो अपने कैम सब्सक्राइब करना होता है बहुत सारे लोगों को पता है प्रॉबलम आती है माइक भी आप इसके अंदर भी अगर आप माइक यहां लगा करके इसको सेट कर सकते हैं तो मुझे लगता है काफी अच्छा और बेनेफीशल है अगर मैं रोड के लेता हूं तो रोड के मेरे सब्सक्राइब करें चाहिए और यह मुझे 15000 के मेरे कैमरे सोनी के साथ इनका है वह भाई वह भी काम करी रहा है सोनी के साथ और मेरे वायर भी लगानी पड़ दिया काफी छोटा कॉंपैक्ट है इतना बड़ा भी निया देख सकते आप मेरे कॉलर पर लगावा ओवर यह बस मेरे जो कैमरे वो तो बढ़िया ही चल रहा है और साउंड क्वाल्टी आपको दिखी लिए आपने किस तरीके किया रही है अगर कोई क्वायरी है तो आप मेरो कमेंट करिए इस वीडियो के हैं पर एंड करते हैं मिलते हैं आप से नेक्ट व्लॉग में तब तक के लिए गुडबाइ टेक कैर से यह सोन अब यह मैं जाना है जैसे मिर बास पोन आया था तो मैं महा निकल रहा हूं आपके बाकी की अपडेट नेक्स प्लॉग में देता हूं